SANGHVI ECOCITY Mira Road, इसमें 2 BHK की RESALE की प्रॉपर्टी है। आइए जानते हैं पहले इसका साइज क्या है प्रॉपर्टी का, कितने माले का टावर है, ये सब कुछ। और मैं प्रॉपर्टी दिखाते हुए ही सब कुछ बताते चले जाऊंगा, फिर बाद में मैं प्राइसिंग, साइजिंग और सर्विसेज की बात करूंगा। दोस्तों आइए जानते हैं SANGHVI ECOCITY का 2 BHK का RESALE के फ्लैट के बारे में।
आपको मैं दिखाऊंगा इस बिल्डिंग का एलिवेशन कैसा है, एंट्रेंस लॉबी कैसा है, मेन एंट्रेंस गेट दिखाऊंगा, फ्लैट दिखाऊंगा, एमिनिटीज़ दिखाऊंगा। साथ ही साथ मैं ड्यूरिंग वीडियो ही आपको बताते चले जाऊंगा कि इसके आसपास की फैसिलिटीज़ क्या है, आसपास की एमिनिटीज़ क्या है, क्या क्या चीज़ें आसपास में अवेलेबल है, कितने डिस्टेंस पे कौन सी फैसिलिटी अवेलेबल है, ये सारा कुछ मैं ड्यूरिंग वीडियो में ही आपको बताऊंगा। दोस्तों मैं Vikas Barnwal, channel partner of builder and property dealer, Mumbai से स्वागत करता हूं एक बार फिर से हमारे इस YouTube channel property plaza Vikas Barnwal में। दोस्तों आइए मैं पहले आपको फ्लैट दिखाता हूं, फिर बाद में मैं इसका डिटेल में बात करूंगा। दोस्तों
ये SANGHVI ECOCITY में जाने का रास्ता है दोस्तों, जो विष्णु मंदिर से आप आते हैं तो ये सीधा सीधा रोड आपको SANGHVI ECOCITY के अंदर लेके आता है। सामने आप देख सकते हैं विष्णु मंदिर है। ये एंट्रेंस लॉबी है ये, और मैंने एलिवेशन आपको दिखाया है और लास्ट में भी आपको दिखाऊंगा प्रॉपर। सारों का जितने भी SANGHVI ECOCITY में विंग्स हैं सबका ये एंट्रेंस लॉबी इतना ही खूबसूरत बिल्डर ने बना के दिया है। आप देख सकते हैं बहुत ही नेचर के नज़दीक बनाया है इस कॉम्प्लेक्स को। इसके बाद कोई सिटी का व्यू आता ही नहीं है, सीधा सीधा नेशनल पार्क का व्यू आता है संघवी से। ये पूरा इसका एंट्रेंस लॉबी है, यह आप पूरा देख लें। उसके बाद मैं ले चलूँगा आपको फ्लैट में। ये 2 हाई स्पीड लिफ्ट है। ये इसका 2 BHK का furnished फ्लैट है। एक्चुअली वो RESALE की प्रॉपर्टी जो मैं दिखाने की बात कर रहा था दोस्तों, वो 2 BHK के RESALE की प्रॉपर्टी का वीडियो लेना पॉसिबिलिटीज़ नहीं था, तो मैंने फ्लैट का एक आइडिया देने के लिए बताया है कि इस टाइप का flat संघवी में बनाया है बिल्डर ने। एक आइडिया मिल जाए आपको। 2.5 से 3 फुट की बालकनी है लिविंग डाइनिंग एरिया में, और सामने ही BMC का खूबसूरत गार्डन बना हुआ है। ये विंडो के साइड से आपको डाइनिंग का व्यू दिखा रहा हूँ। एल शेप में पूरा इसका हॉल है। लिविंग डाइनिंग से एंटर करते ही राइट हैंड साइड पे किचन है इसका। किचन भी देखें तो आप काफ़ी बढ़िया स्पेशियस किचन है इसका।
अभी जो इनका ऑफ़र चल रहा है उसमें 1 BHK fully furnished ये सेल कर रहे हैं 65 लाख में, फुल्ली furnished. आप अगर फुली furnished 1 BHK में इंटरेस्टेड हैं तो आप हमें फ़ोन करें ऊपर दिए हुए नंबर पे। आपको मैं हेल्प करूंगा पूरी आइडिया देने के लिए, पूरे प्राइसिंग का, साइजिंग का, ताकि आपके लिए आसान हो जाए समझना घर बैठे। फिर आप आएँ, हम बुकिंग करा के देंगे आपको, साथ ही साथ क्या डिस्काउंट स्कीम है वो भी समझा के देंगे। ये कॉमन वॉशरूम है इसका, जो किचन से थोड़ा आगे जाके ही लेफ्ट हैंड साइड पे था। और ये किड्स बेडरूम है, कॉमन बेडरूम है। यहाँ पे उन्होंने कुछ फर्नीचर बनाया है, बट आप स्पेस देख के समझ सकते हैं कि कितना खूबसूरत है। और 3 से 4 फुट की बालकनी दिया हुआ है। ऑक्यूपेंसी सर्टिफिकेट आने के बाद कुछ तो जो यूज़र्स हैं वो इस बालकनी को ब्रेक करके मर्ज कर लेते हैं बेडरूम के अंदर, जिससे बेडरूम बड़ा हो जाता है। यहाँ पे आपको स्टडी टेबल के लिए भी स्पेस मिल जाता है अलग से। और हम मास्टर बेडरूम देखें हैं इसका, ये इसका मास्टर बेडरूम है। मास्टर बेडरूम में एंटर करते ही लेफ्ट हैंड साइड पे आपको वॉशरूम मिल जाता है। ये इसका वॉशरूम है मास्टर बेडरूम का, वॉश बेसिन वगैरह दिया हुआ है। और मास्टर बेडरूम का स्पेस देखें तो बहुत ही खूबसूरत दिया है। ऐसे ही furnished फ्लैट आपको यहाँ पे 1 BHK मिलने वाला है, जिसकी प्राइसिंग मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ 65 लाख है। ये 2 BHK का प्राइसिंग कितना है ये मैं वीडियो के प्रोजेक्ट दिखाने के बाद बताऊँगा। ये तो 2 BHK का फ्लैट है, इसमें भी 3 से 4 फुट की बालकनी है। और ये जो मैं दिखा रहा हूँ आपको सेकंड फ्लोर पर दिखा रहा हूँ, हायर फ्लोर से जहाँ पे ये फ्लैट है उसमें से वीडियो शूट करने के लिए नहीं मिला है हमें। और ये अंदर के साइड से पूरे फ्लैट का व्यू है। मैं आपको फ्लैट दिखा दूं, उसके बाद मैं दिखाता हूं इसमें swimming pool, club house, gymnasium वगैरह, एमिनिटीज़ वगैरह किस टाइप का है। इसका पूरा पैसेज एरिया है हर एक फ्लोर पे। जिस फ्लोर पे 4 से ज़्यादा फ्लैट है उस पर 2 स्टेयरकेस कंपलसरी हो जाता है और 2 से ज़्यादा लिफ्ट भी कंपलसरी हो जाता है। 2 स्टेयरकेस इसलिए कंपलसरी हो जाता है because एक स्टेयरकेस में कभी कुछ फायरिंग का केस हो तो दूसरे स्टेयरकेस से लोग निकल सकें, दूसरे सीढ़ी से लोग जा सकें बाहर। इसके लिए ये मैं आपको हायर फ्लोर से सिर्फ एक फ्लैट का व्यू दिखा रहा हूँ। आप देख सकते हैं कितना ही मेस्मराइज व्यू है ये। पूरे आपको हिल स्टेशन देखने को मिलता है।
मैं एमिनिटीज़ में आपको लेके आ गया हूँ। ये बच्चों को खेलने के लिए किड्स प्ले एरिया है, एम्पी थिएटर है ये, बच्चों के कॉन्फिडेंस बिल्ड करने के लिए कुछ स्टेज के सामने स्पीच देना हो 20-50 पब्लिक को बिठा के तो। टर्फ है ये बच्चों को क्रिकेट प्रैक्टिस के लिए या फुटबॉल प्रैक्टिस के लिए। ये एलिवेशन है संघवी के, हर एक बिल्डिंग का एलिवेशन इतना ही खूबसूरत बना रहे हैं। सामने क्लब हाउस है, अभी हम चलेंगे क्लब हाउस में, देखेंगे किस टाइप का इसका स्विमिंग पूल है, क्लब हाउस है, जिम्नाशियम है, ये मल्टीपर्पज़ कोर्ट है, रैंप है इसका, और ये इसका बेसमेंट पार्किंग है जो आप देख रहे हैं। तो हम क्लब हाउस के अंदर चलते हैं दोस्तों। ये क्लब हाउस का एंट्रेंस है। फर्स्ट फ्लोर पे जाने का स्पेस है, जाने के लिए स्टेयरकेस है, ये सीढ़ी है। ग्राउंड फ्लोर पे भी कुछ एमिनिटीज़ दिया हुआ है। ये बैंक्वेट हॉल आपको मैं दिखाने जा रहा हूँ। ऐसे दो बैंक्वेट हॉल हैं और ये सामने ही आपको पूरे स्विमिंग पूल यूज़ करने को मिलता है या स्विमिंग पूल का व्यू मिलता है। ये देख सकते हैं एक पर्सनल थिएटर है कॉम्प्लेक्स के अंदर, जहाँ पे आपके कुछ पर्सनल ब्लॉग्स, वीडियोस, मूवीज़, शादी के कुछ कैसेट्स और ब्लॉग्स देखना हो तो आप उसको एंजॉय कर सकते हैं यहाँ पे बैठ के। एक नॉर्मल लाइफस्टाइल की सारी चीज़ें इन्होंने यहाँ पे प्रोवाइड किया है बिल्डर ने। ये जिम इक्विपमेंट्स हैं और जिम्नाशियम है। ये हम आ गए हैं फर्स्ट फ्लोर पे, क्लब हाउस का टेरेस है इसका, और मैं फर्स्ट फ्लोर से आपको स्विमिंग पूल दिखा रहा हूँ। सामने किड्स स्विमिंग पूल है और ये बीच में आपने जो बड़ा देखा है वो एडल्ट स्विमिंग पूल है, बड़े बच्चों के लिए, बड़ों के लिए। यहाँ से पूरा खूबसूरत व्यू है नीचे के एमिनिटीज़ का।
इनका कंस्ट्रक्शन करने का तरीका काफ़ी बढ़िया है। आप देखें तो आपको कॉम्प्लेक्स के अंदर कहीं बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। और ये कॉम्प्लेक्स के अंदर का ही मेन रोड है जहाँ पे 5 फेसेस ये डेवलप कर रहे हैं। अभी मैं वीडियो दिखाने के बाद, कंप्लीट करने के बाद बताऊंगा। इसमें इन्होंने एक बहुत ही खूबसूरत एक मंदिर दिया है जहाँ पे संकट मोचन हनुमान जी का मंदिर है। ये ज़्यादातर इसमें हिंदू लोकेलिटीज़ हैं। और ये सामने ही उसके अपोजिट में ही SANGHVI S3 ECOCITY के अपोजिट में ही म्यूनसिपैलिटी का गार्डन है, BMC का। बहुत ही खूबसूरत गार्डन डेवलप किया हुआ है। मैं आपको वीडियो में पूरा दिखा नहीं पा रहा हूँ, बट जितना हो रहा है मैं बेटर आपको दिखा रहा हूँ कि आप देख के समझ पाएँ। बहुत ही ग्रीनरी और किड्स प्ले एरिया बच्चों के लिए खूबसूरती से डेवलप किया है बिल्डर ने। बिल्डर ने डेवलप करके इनको गवर्नमेंट को दे के उसके बाद खुद का प्रोजेक्ट बनाया है इन्होंने। 2BHK resale की प्रॉपर्टी है दोस्तों। जो मैं आपको फ्लैट का तो आइडिया मैंने दिया कि किस टाइप का फ्लैट है। यहाँ पे लोकेशन जान लें, near Hermitage complex, Mahajanwadi, near Vishnu मंदिर के पास। ये वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे पे ही ये आता है। हाईवे से मुश्किल से 1-2 मिनट के वॉकिंग डिस्टेंस है यहाँ से। प्रोजेक्ट के बारे में बात करूँ, इसमें फेज़ 1, 2, 3, 4, 5, 5 फेसेस हैं इसमें। फेज़ 1 इसका कंप्लीट हो चुका है जिसमें ये RESALE की प्रॉपर्टी है सेल करने के लिए। 2 और 3 अंडर कंस्ट्रक्शन है, 4 और 5 नियर टू लॉन्च है, ये भी लॉन्च करने वाले हैं। 10 से 25 माले का बिल्डिंग है ये, ग्राउंड फ्लोर प्लस बेसमेंट इसका पार्किंग है। ईच फ्लोर 6 फ्लैट है इसका, हर एक फ्लोर पे ओपन और कवर्ड पार्किंग है, basement and podium car parking है इसमें। 24 घंटा पानी है इसमें, 24 आवर्स वाटर सप्लाई है म्यूनसिपैलिटी का, BMC का। ज़्यादातर इसमें हिंदू कम्युनिटी के लोग हैं। नेशनल पार्क और mira road का सिटी व्यू है इसमें। टोटल 13 एकड़ का लैंड है, 6 एकड़ इसका गार्डन में डेवलप किया है इन्होंने और 5.5 एकड़ में इन्होंने कंस्ट्रक्शन किया है। 1.5 एकड़ रोड को लिए डेवलप किया है, रोड बनाया है इन्होंने कॉम्प्लेक्स के अंदर ही। रेरा में अगर आप डिटेल जानना चाहते हैं इसका तो P51900008323 ये इसका रेरा का नंबर है। अगर आप रेरा में इसका डिटेल जानना चाहते हैं तो ये नंबर के थ्रू आप गवर्नमेंट के वेबसाइट पर जाके देख सकते हैं इस प्रोजेक्ट का डिटेल क्या है। सारे बैंकों से अप्रूव्ड है ये, SBI, HDFC, axis, जब सारे बैंकों से अप्रूव्ड रहता है, SBI जब अप्रूव्ड करती है तो इसका इनडायरेक्ट मतलब आप समझ जाएं कि प्रॉपर्टी का टाइटल बिल्कुल क्लियर है, जिस भी बैंक से आप लोन लेना चाहें हो जाएगा। 2 BHK की प्रॉपर्टी है दोस्तों, जिसमें कारपेट एरिया 635 स्क्वायर फुट की इसकी कारपेट एरिया है। और प्राइजिंग की बात करूं, ऑल इंक्लूसिव प्राइस फ्लैट का
1 करोड़ 4 लाख रुपया है। 1 करोड़ 4 लाख रुपए में ऑल इंक्लूसिव प्राइस हो जाता है। तो इनडायरेक्ट आप समझ जाएं कि फ्लैट कॉस्ट इसका दोस्तों आपको लगभग इसका 96 लाख फ्लैट कॉस्ट आ जाएगा दोस्तों। और हाईवे पे देखें तो ये प्राइस में RESALE या फिर न्यू में कोई प्रॉपर्टी नहीं है। 96 लाख 2 BHK की प्रॉपर्टी जो 650 स्क्वायर फुट के आसपास कारपेट है, तो बहुत ही रीजनेबल प्राइस है इस फ्लैट का, इसीलिए मैं ये वीडियो बना भी रहा हूँ। संघवी में किसी टाइप का RESALE या अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी के लिए आपको अगर चाहिए तो आप मुझे फ़ोन करिए, मैं आपको अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी हो या RESALE हो दोनों दिलाने में आपकी मदद करेंगे दोस्तों। जो भी यहाँ का रीजनेबल प्राइस है उसमें एमिनिटीज़ तो आपने देख ही लिया है, वैसे इन शॉर्ट आपको बता दूँ, children play area, play lawn, game zone, badminton court, cricket net, pavilion, multipurpose hall, party lawn, swimming pool, gymnasium, mini theatre, ये इसके एमिनिटीज़ हैं। कनेक्टिविटी की बात करूं तो 5 मिनट के अंदर Singapore International School, Anand Dalmia School, Isra Convent School, Bank of Baroda, vegetable market, Thakur mall, Big Bazaar, Mahavishnu Mandir. Factory outlet में Puma, Adidas, Pantaloons, Nike. 10 to 20 minute के अंदर आप Mira Road station, Dahisar railway station, Kashimira police station, Kashimira junction, propose Pandurang Wadi metro station, Dahisar metro station, Royal College, Orbit multi speciality hospital, State Bank of India, D Mart, ISKCON मंदिर, ये सब आप 10 से 15 मिनट के अंदर पहुंच जाते हैं। और 30 to 45 minute के अंदर Gorai beach, global Vipassana pagoda, Pali beach resort, Suraj water park, SL world, national park, ये सब भी आप पहुंच जाते हैं मुश्किल से 30 to 45 minute के ट्रैवलिंग डिस्टेंस पे, जो बहुत ही नज़दीक है। 1.5 से 2 घंटे के अंदर मुंबई के जो टूरिस्ट प्लेसेस हैं ये मुश्किल से 1.5 से 2 घंटे के ट्रैवलिंग डिस्टेंस पे आप पहुंच जाते हैं, जैसे वसई किला, जीवदानी मंदिर, जुहू बीच, वर्सोवा बीच, सिद्धिविनायक मंदिर, शिवाजी पार्क, हाजी अली दरगाह, महालक्ष्मी मंदिर, मुंबा देवी मंदिर, Bandra Worli Sea Link, Bandra Fashion Street, Marine Drive, Tarapur Aquarium, Girgaon Chowpatty, Gateway of India, Nariman Point, Elephanta Caves, international airport, domestic airport, ये सब भी आप मुश्किल से 1 से 2 घंटे के अंदर आप रीच कर जाते हैं दोस्तों। ये तो मैं प्रोजेक्ट की डिटेल, कनेक्टिविटी, फैसिलिटीज़ और सारा कुछ मैंने बताया आपको। हमारे सर्विसेज को सुन लें, उसके बाद हम आपसे विदा लेंगे दोस्तों। आइए जानते हैं हमारे सर्विसेज के बारे में। हमारी सर्विसेज की बात करूं दोस्तों तो हम लोग new launching, new booking, resale, bank auction की प्रॉपर्टी में डील करते हैं। बैंक ऑक्शन की प्रॉपर्टी जो होती है हमेशा 30-40% डिस्काउंट पे आती है हमारे पास। जो बैंक जो प्रॉपर्टी ऑक्शन करती है, नीलाम करती है, वैसे भी प्रॉपर्टी हमारे पास आती है। मैं हमेशा अपने चैनल पर डालता रहता हूँ। आप जिस तरह इस वीडियो को देख रहे हैं, ऐसे हज़ारों लाखों लोग हमारे इस वीडियो को हर महीने हर दिन देखते हैं और उनके पास जब कोई अर्जेंट सेल की प्रॉपर्टी आती है तो वो हमें सामने से फ़ोन करते हैं, विकास जी हमें सेल करना है, और देखता हूँ 10-10 20-20 लाख रुपए डिस्काउंट पर रहता है नॉर्मल मार्केट के प्राइस से। न्यू लॉन्चिंग की जो प्रॉपर्टी होती है, बिल्डर जो लॉन्च करते हैं तो लॉन्चिंग के टाइम पे अच्छा खासा उनका प्राइस डिस्काउंट रहता है। कभी कभी रजिस्ट्रेशन स्टाम्प ड्यूटी डिस्काउंट रहता है, कभी फ्लोराइज डिस्काउंट रहता है, तो कभी PLC discount रहता है। इस टाइप की जो फ़ायदे वाली प्रॉपर्टी होती है, न्यू लॉन्चिंग की प्रॉपर्टी हो या बैंक ऑक्शन की प्रॉपर्टी हो, या मैं हमेशा अपने चैनल property plaza Vikas Barnwal पे डालता रहता हूं दोस्तों। आपसे रिक्वेस्ट है, आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करके रखें। जब भी मैं ऐसे कोई फ़ायदे वाली प्रॉपर्टी अपलोड करूं अपने चैनल पे तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले, और अगर आपको प्रॉपर्टी खरीदना चाहें तो सबसे पहले आप खरीदें, उसका बेनिफिट लें दोस्तों। अगर आप यूट्यूब से ज़्यादा फ्रेंडली नहीं हैं, आप चैनल सब्सक्राइब करके रखें। साथ ही साथ हमारा व्हाट्सअप नंबर है 9619871855। हमारा दूसरा नंबर है 8070807099। आप इन दोनों नंबर पे आपके व्हाट्सअप नंबर से आपका नाम, लोकेशन, रिक्वायरमेंट, बजट और किस टाइप का आपका प्रॉपर्टी चाहिए वो एक ब्रीफ में लिख के भेज दें। जैसे हमारे पास ऐसी आपके रिक्वायरमेंट से रिलेटेड प्रॉपर्टी आती है तो मैं अपने व्हाट्सअप ब्रॉडकास्ट से 1-to-1 share कर दूंगा। आपको सबसे पहले इन्फॉर्मेशन मिल पाएगी और आप उसका जल्दी से जल्दी बेनिफिट ले पाएंगे दोस्तों। ये हमारी सर्विसेज की बात करें दोस्तों, अगर ये प्रोजेक्ट आपको पसंद है तो आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स में भी शेयर करें। अगर उन्हें भी प्रॉपर्टी परचेस करना हो तो पूरे ऑल ओवर मुंबई में हम लोग काम कर रहे हैं अलग अलग प्रॉपर्टी में, वो भी हमें फ़ोन करें, हम उनको पूरी मदद करेंगे दोस्तों, प्रॉपर्टी परचेस कराने से लेके टिल पोजीशन दिलाने तक। अगर कुछ भी रहेगा, डॉक्यूमेंटेशन रिलेटेड, बुकिंग रिलेटेड कोई भी काम रहेगा तो मैं और हमारी टीम पूरी हेल्प करेंगे उनको प्रॉपर्टी दिलाने में दोस्तों। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। फिर से आऊँगा नए प्रॉपर्टी के साथ, नए लॉन्चिंग प्रॉपर्टी, फ़ायदे वाली प्रॉपर्टी, ऑक्शन की प्रॉपर्टी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों हमें दीजिए इजाज़त। हमारे चैनल को इतना सारा सपोर्ट, इतना सारा सहयोग देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।